सबसे बड़ी दुर्भाग्य वाली बात यही है कि आज तक बंटवारा ही नहीं हुआ। अगर हुआ भी तो वो मौखिक पोजीशन जो मिला मौखिक तरीके से, लेकिन आज क्या हो रहा है? आज हो रहा है विवाद। चलिए आज समझने का प्रयास करेंगे अभी क्या है आपका बंटवारा का नियम, कैसे किया जाता है, किस तरीके से। अगर परिवार में सहमति नहीं है तब कैसे करेंगे, अगर परिवार में सहमति है तब कैसे कर लेना चाहिए, है ना। दोनों बातें पे डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ तो आज तक क्या हुआ, बंटवारा ही नहीं हुआ। अब मतलब राम चरण सिंह के दो बेटे, अतुल सिंह, प्रमोद सिंह, मतलब इनके दो बेटे। अब यानी यहां तक तो सही है, यहां तक इन्हीं के नाम से जमीन का अब रसीद है, इन्हीं के नाम से खतियान है, इन्हीं के नाम से रजिस्ट्री है, मतलब जो है यहीं तक है। इसके नीचे जो भी हुआ वो मौखिक तरीके से। आज भी ऐसा होता है परिवार में, अगर आप देखते हैं ना, दो भाई है, दो भाई आपस में क्या होता है, दोनों अलग अलग रह, परिवार में अगर आप देखते हैं ना, दो भाई है, दो भाई आपस में क्या होता है, दोनों अलग अलग रह रहे हैं, संपत्ति अलग अलग कर लिए, अपना काम कर रहे हैं, बाहर रह रहे हैं, कोई घर पे रह रहे हैं, कोई जो है अपना जो भी उनका ड्यूटी है डेली लाइफ का वो कर रहे हैं, लेकिन वो अपना जो दस्तावेज है उसको अलग नहीं किए, लेकिन संपत्ति को अलग किए हुए हैं। बहुत ऐसा केस आप देखे होंगे, मतलब सब कुछ अलग तो है लेकिन लेकिन कागजी कुछ भी नहीं है। तो यानी जो भी है वो रामचरण सिंह के नाम से चलता आया है, आज तक यही हुआ, बंटवारा कभी नहीं हुआ। अब जो है जब यहाँ पे राजेश सिंह, मुकेश सिंह, रितेश सिंह, पप्पू सिंह और विनोद सिंह आ गए और यानी यानी समय यहाँ तक पहुंच गया, तो अब हो गया विवाद। विवाद कहने का मतलब क्या है कि अब एक तरह से सहमति नहीं है आपस में, है ना। सहमति अगर नहीं है आपस में तो अगर आप एक साथ बैठ नहीं सकते, एक साथ कोई भी डिसीजन नहीं ले सकते, आपका आपस में बातचीत नहीं है, मतलब कोई भी किसी तरह का सह बंटवारा करेंगे। तो अभी क्या नियम है, क्या कानून, उसको भी समझना होगा। देखिए होता क्या है, जब परिवार में जनरेशन गैप हो जाता है ना, पहले बच्चा छोटा छोटा सारा था, मतलब उतना बड़ा समस्या नहीं था, दो भाई दो भाई अलग रह रहे थे, अलग अपना सब कुछ था, है ना, उनका जो भी प्रॉपर्टी है वो अपना अलग था, लेकिन किसी भी तरह हाँ ये दो भाई जो अतुल सिंह और प्रमोद सिंह है, उन्हीं के पिता के नाम से यानी रामचरण सिंह के नाम से पूरी संपत्ति है। हो सकता है कि आपका फैमिली का जो डायग्राम होगा इससे थोड़ा डिफरेंट होगा, लेकिन कंडीशन नहीं बदलेगा, मतलब हर केस में जो नियम लगाएंगे वही लगाएंगे, माना उसी तरीके से आप काम कर सकते हैं जो आज हम आपको बताने वाले हैं। तो रामचरण सिंह को आप देख रहे हैं, तो रामचरण सिंह किन, अतुल सिंह और प्रमोद सिंह के पिता है, तो पिता के नाम पे जमीन है, क्या दिक्कत है, कुछ भी दिक्कत नहीं है। लेकिन ऐसा ये जो है अगर अतुल सिंह समय रहते, अगर मान लेते हैं एक बेहतर डिसीजन लेते तो ये समस्या आज उत्पन्न नहीं होता। इसलिए कि आज जो हो, इसलिए कि आज जो हो गया, आज दो नहीं हो गए, आज टोटल पांच हो गए, जो कि अतुल सिंह के तीन बेटे हैं, है ना, राजेश सिंह, मुकेश सिंह और रितेश सिंह, और प्रमोद सिंह के दो बेटे हैं, पप्पू सिंह और विनोद सिंह। आप देखिए कि अब इसमें से अगर संपत्ति सारा रामचरण सिंह के नाम से है तो अगर बंटवारा मौखिक है और अगर कोई फिर कोर्ट में चला जाए तो जितना भी पोजीशन है सारा उलट पुलट हो सकता है कि नहीं हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। मतलब अगर कोई कोर्ट में चला जाए तो जितना भी पोजीशन है, इसलिए जो भी बात है मौखिक है, कुछ भी लिखित हुआ कहाँ? अगर कुछ भी लिखित होता तो ये समस्या उत्पन्न कभी नहीं होगा, है ना। लिखित अगर आपका है मतलब प्रोसेस के साथ, अब लिखित का मतलब नहीं कि आप एक कागज निकाल दिए उस पर सारा बात लिखा हुआ, ठीक है, वो आपके लिए मान्य है लेकिन कोर्ट के लिए नहीं, कोर्ट उसको नहीं मानेगा, कभी नहीं मानेगा। आपको लिखित अगर कोई स्टैम्प बंटवारा भी है ना, अगर वो प्रॉपर तरीके से है, अभी भी वर्तमान में उसी के अनुकूल आप सभी पोजीशन में हैं तो बिल्कुल मान्य होगा, क्यों मान्य नहीं होगा। लेकिन आपका अगर मौखिक तौर पे है, वो जो कागजात है वो प्रॉपर तरीके से सही से बना हुआ नहीं है, तो अगर वैसा उसके हिसाब से आपका जमीन का दाखिल खारिज नहीं है, जमाबंदी नहीं है, तो फिर कोर्ट क्यों मानेगा उसको? तो अगर आपका वहां पे वो वैसे ही अनवैलिड हो गया है ना, तो अभी समस्या उत्पन्न होने का कारण होता है जनरेशन का गैप। तो अगर आप शुरू में इस चीज को समझेंगे तो दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए, मान लेते हैं कि अब इसमें कोई बाहर रहते हैं, सब एक साथ बैठने को तैयार ही नहीं है। राजेश सिंह मान लेते हैं और पप्पू सिंह में विवाद चल रहा है, राजेश सिंह और पप्पू सिंह का बातचीत होता नहीं है, मतलब परिवार है, किसी कारण से कोई मनमुटाव हो सकता है, कोई कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और ये आगे जनरेशन बढ़ते हैं तो ये आजकल का एक, एक फैशन है, होना ही है। तो इसलिए अगर हम शुरू में संभलते तो विवाद नहीं होता। और अभी तो उलझन वाली बात है, मतलब इतनी छोटी सी की बात की प्रॉपर्टी का एक प्रॉपर तरीके से बंटवारा करना है और उसके लिए कोर्ट जाना पड़े तो वो भी सही बात नहीं है, है ना। तो इसलिए अगर आप उसको शुरुआती में, शुरुआत दौर में अगर प्रॉपर तरीके से कागज बनाएंगे तो आगे चल के जो है आपको दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। अब ये विवाद जो है, कहने का मतलब है कि अगर कोई भी प्रमोद सिंह का अगर जमीन है, मान लेते हैं प्रॉपर्टी है, संपत्ति है, तो इसमें तो अब तो वो रितेश सिंह चाहेगा हिस्सा लेने तो ले सकता है, इसलिए कि आप जो भी किए मौखिक किए, है ना।
आज आप मान लेते हैं प्रमोद सिंह के अगर जमीन से कोई एनएच गुजर जाए या एनएच निकल जाए, ठीक है, तो इस जमीन का कीमत कितना बढ़ जाएगा। अगर आप चाहे यहाँ पे हिस्सा लेना तो राजेश, मुकेश और रितेश तीनों ले सकता उसको, हिस्सा भी ले सकता, मुकेश भी ले सकता, रितेश भी ले सकता है, इसमें तो कोई शक नहीं कि हिस्सा वो नहीं ले सकता है, ठीक। तो इसके लिए करना क्या चाहिए, देखिए अगर मान लेते हैं अभी आपका स्टार्टिंग पीरियड है तो पहले उसके लिए बता दें कि आप क्या कीजिए। सबसे पहले देखिए हर स्टेट का अपना एक नियम होता है। पहला बात कि हर जो आपका राज्य है उस राज्य का अपना एक बंटवारा करने का सरकार के द्वारा नियम निकलता है, उसको आप Follow कर सकते हैं। अगर उसको सही तरीके से, प्रॉपर तरीके से Follow करेंगे और अगर उसके हिसाब से अपने ज़मीन को डिवाइड करेंगे, अलग-अलग कर लेंगे, लैंड का टैक्स यानी ज़मीन का रसीद सब अपना अलग-अलग कटा लेंगे तो बिल्कुल वो मान्य होगा। दूसरा, एक बंटवारा आप कोर्ट से कर सकते हैं, अगर सहमति हो तो जो है बिल्कुल वहाँ से आप जो है कोर्ट के द्वारा भी कर सकते हैं। तीसरा जो तरीका होता है कि अगर मान लेते हैं सहमति नहीं है, नहीं दे रहा हिस्सा, नहीं जो है नहीं है, नहीं दे रहा हिस्सा, नहीं जो है आपको वो हिस्सा दे रहा है, मान लेते हैं अतुल सिंह है आ, या अतुल सिंह के पास अच्छा अच्छा प्रॉपर्टी है, प्रमोद सिंह के बच्चे को या उसको नहीं मिला, या राजेश सिंह मुकेश सिंह के पास जो प्रॉपर्टी है उसका वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा है और इसमें पप्पू सिंह और विनोद सिंह को उतना अच्छा प्रॉपर्टी नहीं मिला, उतना ज़्यादा वैल्यूएशन नहीं है, तो सीधी सी बात है कोई भी किसी को भी ये बात जो है लगेगा मन में कि मेरा जो प्रॉपर्टी है उसका उतना वैल्यू नहीं है और राजेश जी और मुकेश जी का जो प्रॉपर्टी है उसका ज़्यादा वैल्यू है। तो सी ये बात समझने वाली बात है ना यहाँ पे। तो उस केस में उस केस में जो है यानी पप्पू और विनोद जो है वो एक डिसीजन ले सकता है और वो डिसीजन है पार्टीशन सूट का। मतलब आप तो हिस्सा नहीं दे रहे हैं लेकिन वो पार्टीशन सूट करके हिस्सा ले लेगा, मतलब न्यायालय में जाकर वहां से जो है हिस्सा हासिल कर लेगा। तो पहला जो स्टेप होता है मतलब राज्य सरकार द्वारा, अब राज्य सरकार का जो है प्रक्रिया निकाली है, मान लेते हैं सौ के स्टाम्प पे बंटवारा करने का या हजार के स्टाम्प पे बंटवारा करने का, जो भी सरकार के द्वारा नियम है, किसका किसको अधिकार दिया गया है ग्राम पंचायत में या जो भी उसका नियम प्रक्रिया होगा। लेकिन कभी भी आप जमीन का रजिस्ट्री बंटवारा कर सकते हैं। अब रजिस्ट्री बंटवारा कहेंगे तो इसका मतलब आप ये ना समझें कि जमीन का रजिस्ट्री करना हो गया, बिल्कुल नहीं। रजिस्ट्री बंटवारा का वहां पे एक प्रक्रिया होता है, आप जाएंगे, ठीक है, वहां पर जमीन का रजिस्ट्री उतना पैसा आपको नहीं लगेगा उसमें जितना रजिस्ट्री में लगता है, काफी कम कॉस्ट इसमें भी लगेगा, बहुत ज्यादा खर्च नहीं लगेगा, ठीक है, लेकिन फिर भी थोड़ा खर्च होता है। लेकिन ये रजिस्ट्री बंटवारा अगर आपका हो जाएगा, ठीक है, तो ये काफी वैल्यूएबल है और अगर पार्टीशन सूट कर लेते हैं तो वो भी वैल्यू है। तो बिल्कुल सही, आप जो करना चाहें, देखिए पार्टीशन सूट, पार्टीशन सूट तो उसके लिए है कि अगर मान लेते हैं आप कोर्ट में केस फाइल करेंगे, आप हिस्सा नहीं देंगे, है ना, किसी को, तो वो अपना पक्ष रखने के लिए जा सकता है, तो वहां पे भी जो है सबका बंटवारा कोर्ट के द्वारा किया जा सकता है। तो ये कोर्ट के जो है प्रक्रिया के तहत बंटवारा होता है। तो आज तक अगर आपका बंटवारा नहीं हुआ है ना, तो अब ये जो है अगर आप जो चेन देख रहे हैं ना जनरेशन गैप का, अगर इससे बढ़ गया आगे तो काफी विवाद उत्पन्न हो सकता है। कोई एक व्यक्ति, मान लेते हैं सभी का एक पोजीशन एक जैसा नहीं होता, मतलब सभी का माइंड एक जैसा नहीं होता। आप घर में देखें, आप घर में पांच सदस्य हैं, भाई हैं, बहन है, पिता है, माता है, सबका सोच डिफरेंट डिफरेंट है। आप जो दिन भर में सोचते हैं बाकी के पास अगर शेयर कर देंगे तो वो उसका हो सकता है कि उसमें कोई प्लस बात करेंगे, कोई माइनस बात करेंगे। तो कहने का मतलब वो उनका अपना थिंकिंग है, वो अपना सोचने का लेवल है, वो उस बात को सोच रहे हैं, वो बात को अपना अपने स्तर से कहने का है ना। तो अगर किसी आदमी का मान लेते हैं सोच थिंकिंग डिफरेंट हो गया, तो वो आप समझ सकते हैं कि अगर मान लेते हैं अतुल सिंह का बेटा रितेश, रितेश सिंह का मान लेते हैं थिंकिंग अगर डिफरेंट हो गया, सोच डिफरेंट हो गया, तो प्रमोद सिंह के जमीन को बेचना शुरू कर देगा। लड़ाई बढ़ी, मामला बढ़ा, ऐसा नहीं है बिल्कुल वह मामला कोर्ट में जाएगा, प्रक्रिया आगे बढ़ेगा। इससे बेहतर है कि आप सही समय पे संभल जाएं। अगर आप सही समय पे संभल जाएंगे तो किसी भी तरह का जो है दिक्कत का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपका इससे संबंधित कोई भी सवाल है या अन्य कोई सवाल है, आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जो है सोशल जो है यहाँ पे का लिंक भी दिया हुआ है, Instagram Facebook का लिंक है, आप उसको जाके Follow कर सकते हैं, वहाँ पे भी सवाल पूछ सकते हैं। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं, बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।